आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें कहा गया है एक शेल को हम वर्टिकली फायर अप कर रहे हैं। अब बोला गया है जब वो हाईएस्ट पॉइंट पे रीच करता है तो उसकी वो तीन फ्रेगमेंट्स में टूट जाते हैं। उन तीनों फ्रेगमेंट्स के हमें मास दे रखे हैं और हमें ए पार्ट की वेलोसिटी दे रखी है और जो बी फ्रेगमेंट है उसकी वेलोसिटी दे रखी है। हमें सी की वेलोसिटी निकालनी है, ठीक है। तो हाईएस्ट पॉइंट पे जो वेलोसिटी होगी, मान लेते हैं कैपिटल एम मास था, ठीक है, वो हमारा होगा M A plus M B plus M C, ठीक है, तो वो हमारा हो जाएगा four plus two plus three, वो हमारा टोटल हो जाएगा नाइन के जी, ठीक है। और जो वी आई इनिशियल वेलोसिटी होगी वो ज़ीरो होगी क्योंकि हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी ज़ीरो हो जाती है। अब हम लीनियर मोमेंटम कंजर्व करते हैं तो हमारा आएगा P I equals to P F, ठीक है। हमें वी ए क्या दे रखा है, वी ए हमें दे रखा है वो है हमारी थ्री ऑफ जे कैप, ठीक है। और वी बी हमें दे रखी है वो है हमारी four point five of I cap, ठीक है। तो ये वेक्टर्स होंगे, तो इससे हमारा आ जाएगा m into V I equals to M A V A vector होंगे plus M B V B vector plus M C V C vector, ठीक है। तो ये हमारा आ जाएगा zero equals to M A हमारा है कितना four K G, four into V A three J cap plus M B, M B हमारा टू है और वी बी हमारा four point five I cap plus M C, M C हमें दे रखा है थ्री इंटू हमें वी सी वेक्टर जो निकालना है, ठीक है। इससे जो हमारा वी सी वेक्टर आएगा वो आएगा minus of twelve J cap minus nine I cap by three. इससे हमारा जो वी सी वेक्टर आएगा वो आएगा minus four J cap minus three I cap. ये हमारा फाइनल आंसर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।